इस क्वेश्चन में आपके पास चार ऑप्शन से पूछा गया है कि किस ऑप्शन में वाटर के मॉलिक्यूल का नंबर हाईएस्ट होगा। तो सिंपली क्या करेंगे, हर केस में हम वाटर के मॉलिक्यूल का मोल निकाल लेंगे। अगर मोल का नंबर हाईएस्ट होगा तो ऑटोमेटिक मॉलिक्यूल भी क्या होगा, हाईएस्ट होगा। तो पहले वाले केस में 18 ml वाटर दिया हुआ है, तो यहाँ पे वाटर का स्टेट लिक्विड होगा, तो इसको अगर आपको मोल में चेंज करना तो पहले आपको वेट निकालना पड़ेगा। वेट कैसे निकालेंगे, तो आपको वाटर का डेंसिटी पता होना चाहिए। तो वाटर का डेंसिटी होता है वन ग्राम पर एम एल, तो इसका मतलब जो वेट होगा ये हो जाएगा 18, यानी उसका volume into one gram per M L, density से मल्टीप्लाई कर दिए हैं तो अल्टीमेटली आ जाएगा 18 ग्राम आ जाएगा। तो 18 ग्राम को अगर मोल में चेंज करना तो क्या करेंगे, वाटर के मोल मास डिवाइड करो तो 18 बाई 18 कर लो। वाटर का मोल मास 18 होता है तो क्या होगा, वन मोल हो जाएगा। यानी जो पहला इन्फॉर्मेशन है उसका मोल हो जाएगा वन। जो सेकंड इन्फॉर्मेशन है पॉइंट वन एट ग्राम, इसमें मोल का वैल्यू कितना हो जाएगा, तो point one eight divided by eighteen, यानी ये हो जाएगा one by hundred mole, one by hundred mole. जो थर्ड ऑप्शन दिया हुआ इसमें वाटर का स्टेट गैस में है, तो गैस में अगर आपके पास स्टेट है तो गैस को मोल में चेंज करने सिंपली क्या करेंगे, उसको डिवाइड कर देंगे 22.4 से, इसको डिवाइड करेंगे 20.4 से, तो ये जो वैल्यू निकलेगा तो ये वैल्यू हो जाएगा ten to power minus four mole आ जाएगा। ठीक, जो डी ऑप्शन में ऑलरेडी आपका मोल दिया टेन माइनस थ्री मोल दिया हुआ है, तो सिंपली देखोगे पहले वाले में मोल का वैल्यू निकल के आ रहा है वन मोल, सेकंड में वन बाई हंड्रेड मतलब ten to power minus two, third में ten to power minus four and fourth में टेन माइनस थ्री मोल। तो आप देखोगे सबसे हाईएस्ट नंबर इसमें कौन सा होगा, वन मोल होगा। यानी इसका जो करेक्ट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन ए, इसमें आपके वाटर के मॉलिक्यूल का नंबर हाईएस्ट होगा। तो ये था इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन एनालिसिस। मूव करता हूँ हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पे।